नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए सोशोलॉजी समाजशास्त्र Sample Paper 2024 का ये आठवां Sample Paper है हमारा। आज हम क्लास इलेवेंथ के नए सिलेबस के अनुसार जितने भी Sample Paper आए हुए हैं उन सभी के वीडियोस के बारे में बात करने वाले हैं। आज आठवां है, इससे पहले हमने वन से लेके सेवन तक के सभी Sample Paper को ऑलरेडी बता रखा है और इसके प्लेलिस्ट हमारे यूट्यूब चैनल पे आ चुके हैं। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो जरूर देखें, आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरुआत करते हैं Sociology Sample Paper 2024 number 8 class 11th new syllabus के लिए। प्रश्न हमारा कहता है, समाज गतिशील है कैसे? समाज गतिशील कैसे है, इसके बारे में बताना है। समाज एक अस्थायी संस्था है, हालाँकि समाज के सदस्य जीवित रहने के लिए एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, लेकिन किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद भी इसका अस्तित्व बना रहता है। यह हर जगह पाया जाता है और इंसान का अस्तित्व दुनिया में कहीं भी होता है। समाज गतिशील होता है। परिवर्तन के बिना कोई भी समाज अधिक समय तक जीवित नहीं रह सकता। इस प्रकार से आप कह सकते हैं कि समाज गतिशील होता है। समाज एक अस्थायी संस्था होता है। हालाँकि समाज के जितने भी सदस्य होते हैं वो जीवित रहने के लिए एक दूसरे पर ही निर्भर करते हैं, क्योंकि समाज में जो व्यक्ति भी रहता है वो अकेला जीवन तो जी नहीं सकता है, उसे एक दूसरे पर आश्रित होना जरूरी है। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं दुनिया में व्यक्ति कहीं भी हो, समाज गतिशील होता है। परिवर्तन के बिना कोई भी समाज अधिक समय तक नहीं टिका रह सकता। मतलब जब तक परिवर्तन होता रहेगा समाज में, तभी तक समाज अस्तित्व में रहेगा। अगला प्रश्न हमारा कहता है, पूंजीवाद के लक्षण बताओ। पूंजीवाद प्रणाली में निजी संपत्ति का अधिकार होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा, क्योंकि पूंजीवाद हमने कई बार सोशल साइंस में डिस्कशन कर लिया है। तो यदि आपसे पूछा जाता है पूंजीवाद के लक्षणों को बताओ, तो आप बताएँगे पूंजीवाद प्रणाली में निजी संपत्ति का अधिकार होता है, जिसका प्रयोग उन व्यक्तियों के द्वारा स्वयं के लाभ के लिए किया जाता है। उत्पत्ति के साधनों पर जिन व्यक्तियों का अधिकार होता है वे सरकारी नियंत्रण से पूर्णतः मुक्त होते हैं। दूसरे शब्दों में उनकी उत्पादन क्रियाओं पर सरकार का कोई नियंत्रण एवं हस्तक्षेप नहीं होता है। तो ये पूंजीवाद के लक्षणों के बारे में था। पूंजीवाद प्रणाली में क्या होता है कि निजी संपत्ति का अधिकार होता है, जिसका प्रयोग उन व्यक्तियों के द्वारा स्वयं के लाभ के लिए किया जाता है, खुद के फायदे के लिए किया जाता है। उत्पत्ति के साधनों पर, मतलब उत्पादन प्रोडक्शन के साधनों पर जिन व्यक्तियों का अधिकार होता है वे सरकारी नियंत्रण से पूर्णतः मुक्त होते हैं। उन पर किसी प्रकार का कोई सरकारी नियंत्रण नहीं होता, वो उनके अधिकार से अलग होते हैं। दूसरे शब्दों में उनकी उत्पादन क्रियाओं पर सरकार का कोई भी नियंत्रण नहीं होता, सरकार का कोई भी बस उनके प्रोडक्टिविटी पे नहीं होता है, वो फ्री होते हैं, क्योंकि यही तो पूंजीवाद के लक्षण है कि एक व्यक्ति ही उसका मालिक होता है, कोई सरकार उसका मालिक नहीं होता है।
प्रश्न हमारा कहता है, लिंग के आधार पर सामाजिक स्तरीकरण की व्याख्या करें। लिंग के आधार पर, तो देखिए स्तरीकरण समाज में उच्चता एवं निम्नता की भावना से पितृसत्ता को ही सर्वोपरि माना जाता है। मतलब जिस परिवार में पिता का हुक्म चलता हो, पिता का मतलब पिता को ही सर्वोपरि माना जाता हो, तो उससे हम आप पितृसत्ता परिवार के नाम से जानते हैं, जिसमें शक्ति, धन, प्रतिष्ठा को आधार माने तो जेंडर स्तरीकरण में पुरुष प्रमुख होता है, पुरुषों को इसमें प्रमुख समझा जाता है और उच्च स्तर पर भी समझा जाता है। हम जिस देश एवं समाज में रहते हैं उसका एक परंपरागत ढांचा है जिन पर ही मनुष्यों की स्थिति, मूल्य, मान्यताएँ और रूढ़ियाँ आधारित होती है। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं कि लिंग के आधार पर सामाजिक स्तरीकरण कैसे होता है। अगला प्रश्न हमारा कहता है, अपने समाज में विवाह के कौन-कौन से नियमों का पालन किया जाता है? हमारे समाज में विवाह के कई नियमों का पालन किया जाता है, जैसे अंतर्विवाह, बहिर्विवाह, अनुलोम, प्रतिलोम इत्यादि। तो अपने समाज में अगर हम बात किया जाए कि विवाह के कौन-कौन से नियम होते हैं, तो उसमें हम अंतर्विवाह, बहिर्विवाह, अनुलोम, प्रतिलोम इत्यादि के बारे में कह सकते हैं कि इन नियमों के माध्यम से ही हमारे समाज में विवाह होता है। ऑगस्ट कॉम्टे को समाजशास्त्र का जनक क्यों कहा जाता है? देखिए, ऑगस्ट कॉम्टे ने ही सर्वप्रथम सामाजिक विज्ञान की आवश्यकता का अनुभव किया और उस विज्ञान का नामकरण पहले सामाजिक भौतिक शास्त्र और बाद में सन 1838 में समाजशास्त्र रखा गया। ध्यान से देखिएगा, ऑगस्ट कॉम्टे ने ही सर्वप्रथम सामाजिक विज्ञान की आवश्यकता का अनुभव किया था। इसी कारण से ऑगस्ट कॉम्टे को हम समाजशास्त्र के जनक के नाम से जानते हैं। सबसे पहले उस विज्ञान का नामकरण पहले सामाजिक भौतिक शास्त्र रखा गया, बाद में सन 1838 में उसे समाजशास्त्र रखा गया। इस प्रकार ऑगस्ट कॉम्टे ने समाजशास्त्र को आधारभूत स्वरूप प्रदान किया और समाजशास्त्र के वो जनक कहलाए। अगला प्रश्न हमारा कहता है, यूरोप में समाजशास्त्र का उद्गम और विकास का अध्ययन क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए, यूरोप में समाजशास्त्र का उद्गम और विकास का अध्ययन क्यों महत्वपूर्ण है, ये भी भी आई प्रश्न है आपके लिए। ज्ञानोदय जैसे मुद्दे भी यूरोप से ही जुड़े हुए हैं। इन सब का पूरे विश्व पर गहरा प्रभाव पड़ा है। भारतीय समाज का अगर अतीत की बात कर लें, पुराने हिस्ट्री की बात कर लें, तो अंग्रेजी पूंजीवादी एवं उपनिवेशवाद के इतिहास में घनिष्ठ रूप से यह जुड़ा हुआ है। इसलिए भारत जैसे देश में समाजशास्त्र को समझने हेतु यूरोप में समाजशास्त्र के प्रारंभ और विकास को पढ़ना आवश्यक है। तभी हम भारत के अंदर समाजशास्त्र के गहन अध्ययन को जान पाएँगे।
अगला प्रश्न हमारा कहता है, गाँव, कस्बे और शहर किस प्रकार से भिन्न है? जो क्षेत्र शहर और शहरों के बाहर स्थित होते हैं उन्हें हम ग्रामीण क्षेत्र कहते हैं, गाँव का क्षेत्र कहते हैं। जबकि वे क्षेत्र जहाँ शहर, कस्बे और उपनगर स्थित होते हैं वे शहरी क्षेत्र कहलाते हैं। इन दोनों क्षेत्रों में मुख्य अंतर यह है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जनसंख्या घनत्व तो कम होता है, जबकि शहरी क्षेत्रों में जो जनसंख्या होता है, लोगों का घनत्व होता है, वो बहुत ज्यादा होता है। अगला प्रश्न हमारा कहता है किन्हीं दो धर्मों में समानता एवं अंतर बताएँ, जैसे हिंदू और मुस्लिम, सिख इत्यादि। हिंदू और मुस्लिम की अगर बात कर ले तो इन दोनों धर्मों में समानता यह है कि दोनों ही एक सर्वशक्तिमान ईश्वर में विश्वास रखते हैं, जो सृष्टि के निर्माता है और पालक है। दोनों ही धर्मों में नैतिकता, दान, उपवास, प्रार्थना, तीर्थ यात्रा आदि महत्व रखता है। इन धर्मों में अंतर यह है कि हिंदू धर्म में वेद, उपनिषद, गीता, रामायण, महाभारत आदि शास्त्रों का पालन किया जाता है, जबकि मुस्लिम धर्म में कुरान, हदीस, शरीयत आदि शास्त्रों का पालन किया जाता है। हिंदू धर्म में आत्मा, पुनर्जन्म, कर्म, मोक्ष आदि की अवधारणा है, जबकि मुस्लिम धर्म में आत्मा का कोई अस्तित्व नहीं है, बल्कि अंतिम दिन पर कयामत के बाद स्वर्ग या दोजख में जाने की बात मानी जाती है। हिंदू धर्म में बहुत से देवी देवताओं की पूजा की जाती है, जबकि मुस्लिम धर्म में एकमात्र अल्लाह की इबादत की जाती है। अगला प्रश्न हमारा कहता है, पद और भूमिका एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, स्पष्ट कीजिए। पद और भूमिका एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, क्योंकि एक स्थिति और दूसरा व्यवहार को प्रभावित करता है। जब हम पद की बात करेंगे तो यह एक व्यक्ति के स्थिति को बताता है, लेकिन जब हम भूमिका की बात करते हैं तो वह उसके व्यवहार, उसके आचरण को दर्शाता है। कोई पद तब तक प्रासंगिक नहीं होता जब तक उसे क्रियान्वित नहीं किया जाता है, और इसी प्रकार व्यवहार उस स्थिति से संबंधित होता है जो व्यक्ति किसी दिए गए संवादात्मक स्थिति में करता है। तो ये पद और भूमिका के बीच में अंतर के बारे में था। अगला प्रश्न हमारा कहता है, प्रतियोगिता एवं संघर्ष में अंतर स्पष्ट करें। समान लक्ष्य की प्राप्ति के लिए एक दूसरे से आगे बढ़ने की दौड़ को हम प्रतिस्पर्धा कहते हैं। उस दौड़ में जो भी कठिनाई आती है, उस कठिनाई को दूर करने के लिए जो प्रयत्न किया जाता है वो हमारा संघर्ष कहलाता है। पति प्रतिस्पर्धा जो है वो नियमों के अनुसार संचालित होती है। संघर्ष में कोई नियम नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, वहां पे कभी भी हिंसा वगैरह हो सकता है। संघर्ष में दो पक्ष होते हैं। संघर्ष हानि पर आधारित होता है, यहाँ हमेशा लोगों को नुकसान ही होता है। अगला हमारा प्रश्न कहता है, मैक्स वेबर ने नौकरशाही को लोकतंत्र की रीढ़ की हड्डी क्यों बताया, स्पष्ट करें। मैक्स वेबर ने नौकरशाही को लोकतंत्र की रीढ़ की हड्डी कहा है क्योंकि उनके अनुसार नौकरशाही एक तर्कपूर्ण, व्यवस्थित, निष्पक्ष, पारदर्शी प्रशासनिक व्यवस्था है जो निर्वाचित प्रतिनिधियों के निर्णय को लागू करने, जनता के हितों की रक्षा करने, राष्ट्रीय एकता और उनके विकास को बढ़ावा देने के लिए सक्षम माना जाता है और कारगर भी है। इसलिए मैक्स वेबर ने नौकरशाही को लोकतंत्र की रीढ़ की हड्डी के बारे में बताया ताकि वो उसी के सहारे खड़ा रह सकता है। प्रश्न हमारा कहता है, नगरीय क्षेत्रों की सामाजिक व्यवस्था के सामने कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं? तो देखिए, नगरीय क्षेत्र मतलब होता है शहरी क्षेत्र। शहरी क्षेत्र में सामाजिक व्यवस्था के सामने की जो चुनौतियाँ हैं, तो सबसे पहले तो यह समूह छोटे आकार का होता है जिसके सदस्य आपस में निकट व्यक्तित्व चिरस्थायी संबंध रखते हैं। जो प्राथमिक समूह होते हैं उनकी बात हो रही है। जनसंख्या की वृद्धि, नगरीय क्षेत्रों में जनसंख्या की एक बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो रही है, जो काफी घनत्व होते हैं, मतलब एक ही जगह पर काफी सारे लोग रहते हैं। अवसाद, अशिक्षा, बेरोजगारी, गरीब, अस्वास्थ्य, अपराध आदि को ये सारी चीजें बढ़ाती है। दूसरा है प्रदूषण। नगरीय क्षेत्र में अर्थात शहरों में वायु, जल, ध्वनि, भूमि आदि को प्रदूषण का स्तर बहुत ऊँचा है और दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जो मानव, पशु, पौधों के स्वास्थ्य और पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। अगला प्रश्न हमारा कहता है, नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यान से पढ़ें और प्रश्नों का उत्तर दें। आप इन गद्यांशों को सही तरीके से पढ़ लें, हालाँकि मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता देता हूं क्योंकि मैंने गद्यांश को पढ़ लिया है। आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से पहले इस गद्यांश को पढ़ लें, इसके बाद मैं आपको इससे जुड़े प्रश्नों के बारे में बता देता हूं। पहला प्रश्न इसमें है, सम्मान रक्षा हेतु से आप क्या समझते हैं तथा जाति से बाहर विवाह को रोकने संबंधी नियमों को बताएँ। तो सम्मान के रक्षा के लिए कई बार कई व्यक्ति गलत कदम उठा लेते हैं, ऐसा ही कुछ इस गद्यांश में पढ़ने और समझ में आ रहा है। जैसा कि आप इस पूरे गद्यांश को पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि लड़की अपनी शादी अपनी जाति से बाहर कर लेती है। उसके भाई को इस बात का बहुत झटका लगता है, उसके सम्मान को झटका लगता है, जिस कारण से वो अपनी इज्जत को बचाने के लिए लड़की की हत्या कर देता है। तो अब यहाँ पे आपने देखा कि लोग कैसे अपनी इज्जत बचाने के लिए घर की बहू बेटियों को कई प्रकार से अत्याचारित करते हैं या फिर उनको कई प्रकार के अत्याचार को सहना पड़ता है। समाज में ऐसे कई सारे नियम हैं जिसमें यह बताया गया है कि अपनी जाति से बाहर विवाह नहीं करना चाहिए। समाज के कई प्रकार की संस्कृतियाँ हैं जो इन कार्यों को रोकने में पुरजोर समर्थन करते हैं। साथ ही साथ ऐसा कार्य हो जाता है तो कई बार हुक्का पानी बंद करने का भी प्रावधान गाँव की पंचायत दे देती है, जिसमें उस व्यक्ति को समाज से बाहर रख दिया जाता है जिस व्यक्ति के घर में जाति से बाहर जाकर कोई शादी वगैरह हो जाता है। तो इसका अगला प्रश्न हमारा कहता है, सामाजिक नियंत्रण के विभिन्न संस्थाओं का वर्णन कीजिए। इसे आप समझ लीजिए वीवीआई प्रश्न है, अगर ये गद्यांश में नहीं पूछा गया तो आपको अलग से भी पूछा जा सकता है कि समाज को नियंत्रित करने वाले संस्थाओं के बारे में बताएँ। तो दो मुख्य संस्थाएँ होती है, एक तो होता है अनौपचारिक, दूसरा होता है औपचारिक। अनौपचारिक में वो सारी संस्थाएँ आती है जो जोर जबरदस्ती से गाँव के अपने कानून के हिसाब से इस तरह के व्यवस्थाओं को कंट्रोल करता है। औपचारिक का मतलब होता है पुलिस वगैरह के माध्यम से, मुखिया, सरपंच इत्यादियों के माध्यम से यदि इस प्रकार की व्यवस्था को रोका जाता है तो वो औपचारिक साधन कहलाता है। तो यहाँ पे याद रखना है, सामाजिक नियंत्रण के विभिन्न संस्थानों में आपको दो मुख्य रूप से याद रखना है, अनौपचारिक साधन और औपचारिक साधन। इस प्रकार से आपने देखा सोशोलॉजी समाजशास्त्र Sample Paper 2024 और ये आठवां Sample Paper था, क्लास इलेवेंथ के लिए काफी महत्वपूर्ण, न्यू सिलेबस के अनुसार बनाया गया है। तो आशा करता हूं कि आज के वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल में पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।